दोस्तों, ये है Skechers का नया running shoes go run 7 plus.
I'm gonna make my way, take my time. I'm gonna live my life to the speed of light. I'm gonna pack my way. I better shape my life and dance tonight. Whoa.
Skechers के जो गो रन सीरीज़ के shoes होते हैं, ये खास करके स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ के लिए बनाया जाता है। दोस्तों, इसके पहले कि मैं आपको Skechers के go run 7 plus shoes के बारे में बताऊं, ये देखिए मुझे ये स्पेशल टाइप का कह सकते हैं कि छोटा सा बैग मिला हुआ है Skechers की तरफ से। और सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ, देखते हैं कि इसमें क्या है। तो दोस्तों, ये देखिए इस प्रकार का बैग मुझे मिला हुआ है। इस पर लिखा हुआ है गो लाइक नेवर बिफोर। और चलिए इसे मैं खोल देता हूँ। और अंदर ये देखिए इस प्रकार से पैकिंग की गई है। मुझे दो प्रकार के shoes मिला हुआ है, जिसमें जो एक मेन shoes है उसका नाम है Skechers Go Run 7 Plus, जो कि हाल ही में India में लॉन्च हुआ है। तो ये देखिए इस प्रकार का है ये shoes, ये running shoes है। इसके अलावा एक और shoes है इस बैग के अंदर जिसका नाम है रेजर 3। अब ये जो रेजर 3 है इसके बारे में मैं आपको बाद में जानकारी देने वाला हूँ। फिलहाल देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या है। ये देखिए ये कार्ड है जिसमें गो रन 7 प्लस के बारे में जानकारी दी हुई है और साथ में ये हेड बैंड दिया हुआ है, रिस्ट बैंड, एक सॉफ्ट क्लॉथ दिया हुआ है, खास करके running के टाइम में ये काफ़ी काम में आ सकता है। इसके अलावा ये देखिए ये है शू बैग और ये hot and cold flask bottle है जिस पर टेम्परेचर इस प्रकार से डिस्प्ले होता है। ये है वेस्ट जिप पाउच। अभी जो नया running shoes है इसमें Hyper Burst कुशनिंग टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है, जो कि इसे रिस्पॉन्सिव, सपोर्टिव और लाइटनिंग फास्ट बनाता है। ये Hyper Burst कुशनिंग ड्यूरेबल भी है और बहुत ही कंफर्टेबल है, खास करके अगर आप लॉन्ग रन्स करते हैं या फिर मैराथन में भाग लेते हैं तो उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। इसमें जो फोम का उपयोग किया गया है उससे आपको एडिशनल बाउंस और सपोर्ट मिलने वाला है, जिससे आप एक स्टेडी स्ट्राइड को मेंटेन कर पाएंगे। जो आउटसोल है वहाँ पर ग्रूव्स दिया हुआ है ताकि आपको अच्छा फ्लेक्सिबिलिटी मिले, जिससे आप इजी फुट मूवमेंट कर पाएंगे। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इसमें GoodYear Rubber Pods का उपयोग किया गया है, जो आपको एक्स्ट्रा ट्रैक्शन और ड्यूरेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। इसमें जो m strike Technology है ये मिड फुट स्ट्राइक प्रमोट करता है। यहाँ पर एम का मतलब है मिड फुट, जो बेसिकली फुट के मिडल में लैंडिंग पैड की तरह काम करता है। ये बेसिकली इंजरीज को मिनिमाइज करता है, आपको बढ़िया बैलेंस प्रोवाइड करता है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है और इस प्रकार से आपका जो एफिशिएंसी है उसे इम्प्रूव करता है। और ये जो Hyper Burst कुशनिंग है, जैसे कि मैंने कहा, ये हाईली रिस्पॉन्सिव है, अल्ट्रा लाइट वेट है और लॉन्ग लास्टिंग है। इस shoes पर कुछ भाग पर रिफ्लेक्टिव मटेरियल का उपयोग किया गया है, जो कि रात के समय एक तरह से एडेड सेफ्टी प्रोवाइड करता है। इस पर dual tone circular knitted material का उपयोग किया गया है, जो कि ब्रीदेबल है, फ्लेक्सिबल है और बढ़िया सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। पीछे पुल टैब दिया हुआ है, खास करके जब आप shoes को पहनते हैं तो ये काफ़ी काम में आता है। और जो रिफ्लेक्टिव मटेरियल है वो पीछे की तरफ भी दिया हुआ है, आगे भी है और पीछे भी है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया और लाइट वेट running shoes है, जिसे आप दिन में भी उपयोग कर सकते हैं और रात में भी उपयोग कर सकते हैं। ये न सिर्फ आपको कंफर्टेबल फिट देता है, लेकिन आपका जो एफिशिएंसी है उसे इम्प्रूव भी करता है। तो दोस्तों, ये है Skechers Go Run 7 Plus और इसका प्राइसिंग है nine thousand nine hundred and ninety nine rupees. जहां से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों, ये shoes आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए।